आज हम स्टैंडर्ड सेवन के चैप्टर एट plastic ki dunia का क्वेश्चन आंसर करने जा रहे हैं। पहले हम मौखिक प्रश्न करेंगे। मौखिक प्रश्न में पहला प्रश्न है, चिकनी मिट्टी से हम क्या-क्या बना सकते हैं? तो इसका आंसर होगा, चिकनी, चिकनी मिट्टी से हम अपनी पसंद के खिलौने बना सकते हैं। द्वितीय प्रश्न, मनुष्य किन किन धातुओं का प्रयोग करता है? जिसका उत्तर होगा, मनुष्य लोहा, तांबा और पीतल जैसे धातुओं का प्रयोग करता है। तो गौ नंबर दिया है कि एक बहुउपयोगी पदार्थ का नाम बताइए, जिसका उत्तर होगा प्लास्टिक एक बहुउपयोगी पदार्थ है। तो प्रश्न घ करेंगे। प्रश्न घ दिया है, प्लास्टिक किन तत्वों को मिलाकर बनाया जाता है? जिसका उत्तर होगा क्लोरीन, चूना, पत्थर, नमक, पानी, गंधक, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और क्लोरीन तत्व जैसे तत्वों को मिला के बनाया जाता है। प्रश्न हुआ, प्लास्टिक से बनी दैनिक उपयोग की काम आने वाली कुछ चीज़ों का नाम बताइए। तो जिसका उत्तर होगा प्लास्टिक जैसे टेरेलिन, नायलॉन, पॉलीथीन, रेयॉन, बाल्टी, मग, बैकलाइट, पीवीसी, सनमाइका, टेलीफोन आदि दैनिक उपयोग में आने वाली घरेलू चीज़ें बनाई जाती है। अभी हम सही गलत की तरफ बढ़ेंगे। तो सही गलत का पहला क्वेश्चन दिया है, प्लास्टिक को गर्म करके या उस पर दबाव डालकर अनेक उपयोगी वस्तुएं बनाई जा सकती है, जो कि राइट होगा। ख नंबर, तोप सुनम्य प्लास्टिक को पुनः गर्म करके नरम किया जा सकता है, जो कि रॉन्ग होगा। ख नंबर, ग नंबर, संसार में प्लास्टिक का सबसे अधिक उत्पादन इंग्लैंड में होता है, जो कि रॉन्ग होगा। घ नंबर, सॉरी, घ नंबर, प्लास्टिक पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, कोयला, चूना, पत्थर, नमक, गंधक आदि मौजूद रसायनों से बनाया जाता है, जो कि राइट होगा। वन नंबर, नायलॉन एक प्रकार का वस्त्र है, तो वो रॉन्ग होगा। च नंबर, हल्का होने के कारण प्लास्टिक जल्दी टूट जाता है, ये भी रॉन्ग होगा। तो अभी हम शब्द मिलान कीजिए जाएँगे, आपके पुस्तक में होगा, आप देख सकते होंगे। तो पहला दिया है बर्तन, बर्तन का होगा हाँ तांबा और पीतल। फिर हमारा आया ख, दिया है बिलियर्ड की गेंद। बिलियर्ड की गेंद हमें पता है कि हाथी के दांत से बनाया जाता है। प्रश्न घ, नायलॉन, नायलॉन किससे बनता है? जो सेकेंड आई में जो ऑप्शन है, कोयला, हवा और पानी। लास्ट नंबर वन, सबसे पहला प्लास्टिक का नाम है पार्केसिन। फिर हम अभी खा, खाली स्थान पूरी कीजिए या फिर रिक्त स्थान पूरी कीजिए की तरफ बढ़ेंगे।
पहला प्रश्न दिया है डैश करना मनुष्य की स्वाभाविक प्रकृति है तो जिसका उत्तर होगा सृजन। बिलियर्ड नामक खेल हाथी दांत की गेंद से टेबल पर खेला जाता है। गौ नंबर, औद्योगिक प्लास्टिक पदार्थ को विभिन्न आकार दिया जा सकता है, यहाँ तक उसे बेला भी जा सकता है। प्लास्टिक बहुत उपयोगी होती है। सभी प्लास्टिक बिजली के कुचालक होते हैं। कुचालक मतलब उसमें बिजली प्रवाहित नहीं हो सकती। अभी हम प्रश्न दो की तरफ़ बढ़ेंगे, जो कि लिखित प्रश्न है, और पहला प्रश्न हम लघु उत्तरीय करेंगे। लघु उत्तरीय में पहला प्रश्न है, प्लास्टिक में क्या क्या विशेषताएँ हैं? मीन गुड क्वालिटीज़। प्लास्टिक में अनेक प्रकार के विशेषताएँ हैं, इन पर तो ना जंग लगती है, ना ही ये सड़ता है। इसे कीड़े तथा हानिकारक जीव हानि नहीं पहुँचा सकते। इसकी सबसे बड़ी विशेषता है कि ये बहुत हल्का होता है। अभी हम प्रश्न ख की तरफ़ बढ़ेंगे। दिया है, प्लास्टिक किन तत्वों को मिलाकर बनाया जाता है, जिसका उत्तर होगा कोयला, चूना, पत्थर, नमक, पानी, गंधक, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन जैसे तत्वों को मिलाकर प्लास्टिक बनाया जाता है। अभी हम प्रश्न घ की तरफ़ बढ़ेंगे। घ दिया है, सॉरी, प्रश्न ग, प्लास्टिक कितने प्रकार के हैं, उनमें क्या अंतर है? तो जिसका उत्तर होगा प्लास्टिक दो प्रकार के हैं, ताप सुनम्य और ताप दृढ़। ताप सुनम्य प्लास्टिक को यदि गर्म किया जाए तो ये मोम की तरह नरम हो जाता है और ठंडा करने पर कठोर हो जाता है। और ताप दृढ़ प्लास्टिक वह है जिसे यदि गर्म किया जाए तो पहले वह नरम हो जाता है और बाद में कठोर हो जाता है, किंतु इसके बाद उसे पुनः गर्म करके नरम नहीं किया जा सकता। अभी हम प्रश्न घ की तरफ़ बढ़ेंगे। प्रश्न घ दिया है, प्लास्टिक से रहित दुनिया को की हम कल्पना ही नहीं कर सकते, लेखक ने ऐसा क्यों कहा है? प्लास्टिक से रहित दुनिया मतलब प्लास्टिक के बिना। तो जिसका उत्तर होगा, सचमुच हम अब plastic ki dunia में रह रहे हैं, हमारे आसपास अधिकांश वस्तुएँ प्लास्टिक की ही बनी है। इन प्लास्टिक की बनी वस्तुओं को हटाकर ऐसा लगेगा कि हमारे जीवन एकदम अधूरा हो गया है। plastic ki dunia का हमारे जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है। भविष्य में भी इससे इतने प्रकार की सहूलियतें मिलने की संभावना है। यही कारण है कि लेखक ने कहा है कि हम प्लास्टिक से रहित दुनिया की कल्पना नहीं कर सकते। अभी हम दीर्घ उत्तरित प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। दीर्घ उत्तरित प्रश्न है, प्लास्टिक की खोज कब, कैसे और किसने की? तो जिसका उत्तर होगा, प्लास्टिक की खोज सन 1865 में अलेक्जेंडर पार्केस नामक एक अंग्रेज रसायन वैज्ञानिक ने की। उन्होंने प्लास्टिक पर प्रयोग करके ऐसा पदार्थ बनाया जो बिलियर्ड की गेंद के लिए तो ठीक नहीं निकला, लेकिन बाद में उसे अनेक वस्तुओं के निर्माण की संभावना प्रतीत हुई। यही पदार्थ विकसित रूप में वर्तमान का प्लास्टिक है।
अभी हम प्रश्न ख की तरफ़ बढ़ेंगे। प्रश्न ख दिया है, प्लास्टिक से विभिन्न आकार की वस्तुएँ कैसे बनाई जाती है, अपने शब्दों में लिखिए। तो यहाँ पे लिखा है, प्लास्टिक से विभिन्न आकार की वस्तुएँ बनाने के लिए प्लास्टिक से कच्चे माल, मोल्डिंग पाउडर आदि का स्वचालित मशीनों में डाला जाता है। बनने वाली वस्तुओं के अनुसार मशीन की आकार प्रकार होता है। मशीन में लगी हीटिंग सिलेंडर में प्लास्टिक को डालकर पिघलाया जाता है तथा मशीन में लगे लीवर को दबाने से द्रव्य बना प्लास्टिक नीचे से जाकर विभिन्न आकार ग्रहण कर लेता है। तो हम प्लास्टिक से जो आकार चाहें उसको दे सकते हैं। अभी हम आइए विचार करें का प्रश्न करेंगे, जहाँ पे आपके पुस्तक में एक पैराग्राफ दिया होगा। जया और रीना राजधानी एक्सप्रेस से पटना जा रही थी। मुगलसराय स्टेशन पर गाड़ी रुकने पर दोनों की चाय पीने की इच्छा हुई। जया ने कुल्हड़ में चाय पीना पसंद किया, रीना ने अपने गिलास में चाय ले ली। तो इससे हमें क्या पता चलता है? रीना पर्यावरण प्रेमी है। मैं रीना के तो जया और रीना में आप किसके पक्ष में है और क्यों? तो आपको आंसर है, यहाँ पे लिखा है, रीना पर्यावरण प्रेमी है। मैं रीना के पक्ष में हूँ क्योंकि रीना ने अपने गिलास में चाय ले ली। अगर वो कुल्हड़ में चाय लेती तो चाय पीने के बाद कुल्हड़ इधर उधर फेंकना पड़ता। अपने गिलास में पीने पर वो गिलास अपने पास रखेगी और पर्यावरण में कोई प्रदूषित भी नहीं होगा। आपको हॉर्स में एक क्वेश्चन दिया है प्रस्तुत पाठ में हमारे प्लास्टिक के विभिन्न गुणों के बारे में पढ़ा, फिर भी प्लास्टिक बैगों पर रोक लगाने की बात क्यों कही जाती है? उत्तर सोच के लिखिए, जिसका उत्तर होगा, प्लास्टिक बैगों पर रोक लगाने की बात इसलिए कही जाती है क्योंकि इसमें ना तो जंग लगती है और ना ही ये सड़ता है, और इससे प्रयोग करके फेंकने पर हमारी मिट्टी प्रदूषित भी होती है। तो कुछ पाठ्यांश पर आधारित प्रश्न, वहाँ आपके पुस्तक में एक पैराग्राफ होगा, उसके हिसाब से हमें क्वेश्चन आंसर करना है। तो पहला क्वेश्चन दिया है, प्लास्टिक के दो गुण बताइए। यहाँ पे लिखा है, इस पर जंग नहीं लगता, ये सड़ता नहीं है। दो नंबर, प्लास्टिक बिजली के कुचालक होते हैं, अर्थ स्पष्ट कीजिए। प्लास्टिक पर बिजली की करंट का प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए प्लास्टिक बिजली का कुचालक होता है। प्रश्न तीन, प्लास्टिक के रेशों से बने कपड़ों की क्या विशेषता होती है? प्लास्टिक के रेशों से बने कपड़े की ये विशेषता होती है कि इससे निर्मित कपड़े में कीड़े नहीं लगते और प्रेस की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। प्रश्न फोर, पाठांश से ऐसे दो शब्द ढूंढिए जिनमें अ उपसर्ग को जोड़कर उनका विलोम शब्द बनाया जा सके, अस्वाभाविक, अपारदर्शी। भाषा से मैं आपको दिया गया है, उसका प्रयुक्त प्रत्यय लिखिए। तो स्वाभाविक में एक प्रत्यय का इस्तेमाल हुआ है, स्वाभाविक में एक प्रत्यय, वैज्ञानिक में एक प्रत्यय, उपयोगी में ई दीर्घ प्रत्यय, इच्छित में इत प्रत्यय, विशेषता में ता प्रत्यय, साबुनदानी में आनी प्रत्यय।
तो यहाँ पे हम प्रश्न दो की तरफ़ पढ़ेंगे। दिया है पाठ में प्रस्तुत ऐसे दस शब्द लिखिए जो अंग्रेजी भाषा के हैं। तो इस आपके जो इस टॉपिक में बहुत सारे अंग्रेजी शब्द प्रयोग किए गए हैं, जैसे यहाँ पे लिखा है switch, photo, film, packing, engineering, rocket, moulding, heating, oxygen, telephone. ऐसे कि हमारे जो प्रयोग किए हैं प्लास्टिक शब्द भी अंग्रेजी का है। प्रश्न तीन, नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। तो आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन में चिकना का खुरदरा, निर्माण का विनाश, उपयोगी अनुपयोगी, सुंदर कुरूप, कृत्रिम स्वाभाविक, हानिकारक लाभदायक। तो बाकी बातों से के कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि आपको खुद करना है। पाठांश पर आधारित प्रश्न, वाक्यारण पर भी कुछ प्रश्न आपको दिए गए हैं, जैसे प्रश्न है विज्ञान से संबंध रखने वाले को क्या कहते हैं, तो इसका उत्तर होगा वैज्ञानिक। फिर क्वेश्चन है जिस पर विश्वास किया जा सके, विश्वसनीय, अच्छे भाग्य वाला, सौभाग्यशाली, और चिंता में डूबा रहने वाला चिंतित, और वो नंबर जो सभी का प्रिय हो वो लोकप्रिय। तो आज हमारे टॉपिक खत्म हुआ। Thank you everyone.